नमस्कार एस पांडे यूट्यूब चैनल आज में आप सबसे पहले भी मैं इस एक्सराइज का कुछ सवाल बताया हूँ और जो मैं नहीं बताया हूँ आज बताया हूँ आज बताऊंगा जहां पर दोच देगा तो सबसे पहला कॉस्ट नाइन डिगरी पलस साइन डिगरी इसकल रूट तो साइन चोल रहते हैं आज के वीडियो में मैं यूनिक यूनिक सवाल बताऊंगा जो आप इस एक्सराइप्टर से रिलेटेड आप सुरू से अंतों तक मेरे वीडियो को देखेंगे वीडियो कैसा विडूर तो अब यहां पर देखा जाए कि कॉस नाइन डिग्री हम इसको लिख सकते हैं कॉस नाइन डिग्री को 54 घटा 45 है क्यों क्योंकि 54 में 45 घटेगा क्या बचेगा नो एदाइदस्तर 14 14 में 5 जाएगा नो तो वह हो गया फिर प्लस साइन 9 डिग्री को लिख सकते हैं साइन 54 माइनस 45 डिग्री क्योंकि 54 में 45 घटेगा तो नो बचेगा अब यहाँ पे देखा जाए यह कॉस A-B के रूप में है किने कॉस A-B का सूत्र है तो देखें कॉस A-B का सूत्र होता है कॉस A इंटु कॉस B पलस साइन एंटु साइन बी तो कॉस A के रूप में की है 45 आब B के रूप में 43 तो हम इसको लिख सकते हैं貌स A यानि कॉस olm इंटू क्या होता है, ठीक उस्थ पहीं जाक कर दोलो कितना है? प्रशी जाओवारणाट टीक उस्थ लूह 25 और आध चाहई रहरे पहीं मेंगेट जाओवारणाट पहीं मेंगेए तो sin A-B का सोत रोता है sin A into cos B minus cos A into sin B तो देखे, sin 54 minus 45 है तो इसको लेके, फुरहां देखे, sin A-B, sin 54 degree into cos B, cos 45 degree, फिर दिखे, क्या था minus cos A into sin B, तो minus cos A, A का भेल क्या है, 54, into क्या हता sin B, sin B, B का भेल कितना है sin A, तो अब यहां देखेगा, cos 54 degree, अब cos 45 degree का भेली क्या है, तो 1 by root 2, cos 45 का भेली 1 by root 2, पहला sin 4, into sin 45, तो sin 45 का जो भेली होता है, 1 by root 2, कर देखे, पुन अब यहां देखा जाए, पहला sin 4, कर देखे, sin 45 का भेली 1 by root 2, minus cos 45, फिर sin 45, sin 45 का भेली करता है, 1 by root 2, अब यहां भे देखा जाए, कि cos 54 degree into 1 by root 2, यह पलस में है, minus cos 54 degree into 1 by root 2, मैनस में है, यह term और यह term क्या होगे, यह और यह cancel हो गया, तो मेरे पास क्या भचिया, साइं 54 degree, बटे root 2, तो कि sin 54 degree को ना 1, sin 54 degree बटे root 2 plus, फिर साइं 54 degree into 1, तो साइं 54 degree बटे क्या होगे root 2, अब देखा जाए, रूट 2 और रूट 2 का जो LCM होता है, वो क्या होता है root 2, रूट 2 रूट 2 का LCM root 2, यह होगे, आपका साइं 54 degree plus, साइं 54 degree, ठीक ना, अब देखे, एक साइं 54 degree और एक साइं 54 degree, तो क्या होगे, 2 साइं 54 degree by root 2, अब यहाँ देखा जाए, यहाँ पे 2 है, तो इस दो को हम लिख सकते है, root 2 गुना root 2, क्योंकि root 2 गुना root 2 होता है तो ही, और फिर साइं 54 degree, अब बटे क्या है, root 2, अब यह root 2 और यह root 2 कैंसे, तो देखे, यह क्या, root 2 sin 54 degree, अब यह देखे है, एक unit, यह root 2 sin 54 degree, यह आपका क्या हो गया, देख सकते हैं, 6.1 exercise का मैं, 8 का तिन नमर बताने जा रहा हूं, 6.1 exercise का मैं, 8 का तिन नमर बताने जा रहा हूं, यह sin 3 alpha by sin alpha plus cos 3 alpha by cos alpha is equal to, 2, हमेशी करना है, 4 cos 2 alpha, root करना है, तो सब्से पहले मैं LHS को लिखूंगा, LHS, LHS is equal to sin 3 alpha by sin alpha plus cos 3 alpha by cos alpha, यह है, अब यहां पर देखा जाए, सब्सक्राइब यह दोनों नीचे वाले टर्म का LCM ने लेगी, तो LCM जो हो जाएगा, वो sin alpha into cos alpha, अब यह दिखे, sin alpha से डिवाइड करें इस टर्म को, sin alpha, sin alpha cancel तो बज़ जागा cos alpha, तो cos alpha वो multiply हो जागा sin 3 alpha से, तो sin 3 alpha into cos alpha, बीच में plus कर चिन है, plus कर दिये, पुलाँ दिखे, अब cos alpha से भाग देनी इस टर्म को, cos alpha, cos alpha cancel तो यह sin alpha इसके साथ, बुराँ ज़गा, तो cos 3 alpha into sin alpha हो गया, अब देखा जाए, यहां पर एक सुत्र होता है, तो sin a plus b इसको तो, sin a into cos b plus cos a into sin b, यहां पर देखे, sin 3 alpha into cos alpha plus cos 3 alpha into sin alpha, यह sin a into cos b plus cos a into sin b, यह तो हो गया आपका sin 3 alpha plus alpha के सुत्र में आगे, sin 3α प्लस alpha अब कι एका value है 3α, b का value sin a into cos b plus cos a into sin b तो sin a plus b नहीं सकते हैं तो sin 3 alpha into cos alpha sin 3 alpha plus alpha रिशे सकते हैं तो अब यहां पे देखिए क्या है sin alpha into cos alpha अब हम आप लोग को रिखीज बता देते हैं जबदी sin alpha into cos alpha or sin a into cos b के रुप में रहे तो 2 से गुना करते है और 2 से भाब कर देते है, तुम्हें ये देखें, 2 और 2 कैंसीर हो जाएगा, तो फिर 2 ही ठर्मा जाएगा, तो अब यहां पर देखाजा है, विद्यक्र के लो, 3 और 1 कितना हुए, तो 2sin 4α, 2sin 4α by 2sin 2 1st cos 2sin 2α, 2sin 2α into cos 2α, अब यहां पे देखा जाए एक सुत्र होता है एक सुत्र होता है क्या है साइन टू अलफा इसकोल टू साइन अलफा इन्टू कॉस अलफा यह सुत्र होता है यानि साइन टू ठीटा इसकोल टू साइन टीटा इन्टू कॉस ठीटा तो अब यहां पे देखा जाए माए 나 से हिए इंसे हैं तो है फोर फैतोए से की क्यों कि दूसर निसे एके तूसरक्ने-टек इन्टूहार जाहिए नुसरेय करहें तो साइन 2 X रहेगा, 2 साइन xayin to qo sex, साइन 2 m रहेगा, 1 fringe 2 M रहेगा, 21 कीसी साइन 2 इन 2 तोल्बाइ से यहाँ और theta तोटल तर्म है, तो इसको ने क्या लेग से लिगा है, 2prises dave, whatnot अधम यहाँ answers dans 2, 2 into alpha रहता है यहां sin 2 into 2 alpha है यहां पर 2 alpha होगा into cos 2 alpha क्यों तो कि alpha के रुप में 2 alpha है अब बठे क्या है साइन 2 alpha देखिया यह sin 2 alpha sin 2 alpha कैसे तो 2 दूनी 4 चार आओगे क्या बच गया cos 2 alpha देखिया मैं को प्रूड क्या करना था 4 cos 2 alpha प्रूड हो गया अच्छे देख देखिया आज के वीडियो में मैं इतना ही